Hello my dear students, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. So students, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि अगर आपने मेरी प्रीवियस क्लासेस देखी होंगी तो आपको पता होगा कि हम अतुल महेश्वरी जो स्कॉलरशिप बैच है उसकी प्रिपरेशन आपको करवा रहे हैं। 2024 में जिन भी बच्चों का Atul Maheshwari Scholarship में पेपर होने वाला है, जिन भी बच्चों ने फॉर्म भरा है या अभी फॉर्म भरेंगे, ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट करने के बाद आप जाके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं और वहाँ से अपनी नॉलेज को एनहांस कर सकते हैं। उसके अलावा बच्चों, अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ठीक है। तो हमारे जो प्रीवियस वीडियोस थे उसके अंदर हमने जीके, इंग्लिश, हिंदी एटसेट्रा इन सारे जो सब्जेक्ट्स हैं इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ऑलरेडी डिस्कस किया है। अब हम जीके के कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। चलिए तो हमारे पहले क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसके अंदर हमसे पूछा है कि जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है वह किस राज्य में स्थित है? काजीरंगा, ठीक है। आप एक बार ऑप्शंस को ध्यान से देखिए। ऑप्शंस में है असम, राजस्थान, मध्य प्रदेश और तमिलनाडु। सो स्टूडेंट्स, जो आपका काजीरंगा है वह स्थित है आपका असम के अंदर, ठीक है। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, लर्न कर लेना है। काजीरंगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरियस एग्जाम्स में पूछा भी जाता है। सो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान is situated in Assam. Okay, अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो आपका गिर वन्य जीव अभ्यारण्य है, गिर नेशनल पार्क, ठीक है। सबसे पहली चीज़ आपको बता दूं, जो आपका गिर नेशनल पार्क है वह कहाँ लोकेटेड है? सो स्टूडेंट्स, जो आपका गिर नेशनल पार्क है वो लोकेटेड है आपका गुजरात में, ठीक है, गुजरात में लोकेटेड है। लेकिन क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि वो कौन से जानवर के लिए प्रसिद्ध है। सो, बच्चों, जो आपका गिर नेशनल पार्क है वह प्रसिद्ध है आपका शेर के लिए, ठीक है, शेर इसका आंसर होगा। उसके बाद हम चलेंगे भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है वह ब्रिटिशर्स के टाइम पे बन गया था, ठीक है। कब बन गया? जब हमारे यहाँ पे अंग्रेज़ों का राज था, उनके समय पे बन चुका था, ठीक है। सो अब आप ऑप्शंस को देखिए और एनालाइज करने की कोशिश कीजिए कि इसमें से कौन सा अंग्रेजी नाम है, तो आपको आंसर यहीं के यहीं मिल जाएगा। जैसे कि काजीरंगा, जिम कॉर्बेट, रणथंभौर और सुंदरबन। सो स्टूडेंट्स, हमें केवल एक ही नाम दिख रहा है जो कि अंग्रेजी में है और वो क्या है? जिम कॉर्बेट, ठीक है। तो जो आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है which is located in Uttarakhand, ठीक है, यूके में लोकेटेड है, वो है भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान। आपको इसको बहुत ही याद कर लेना है, हो सकता है ये पेपर में पूछा जाए। Then चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे।
जो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है वह किस राज्य में स्थित है? बच्चों हमारे पास ऑप्शंस में है Gujarat, Odisha, Madhya Pradesh and Karnataka. So students, जो आपका कान्हा नेशनल पार्क है वह लोकेटेड है मध्य प्रदेश में। ठीक है, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम में हैं उनके लिए भी आपको सेम क्वेश्चंस ही रहेंगे। ठीक है, कान्हा उसको बस इंग्लिश में क्या बोलेंगे? कान्हा नेशनल पार्क बोल देंगे राष्ट्रीय उद्यान को। और कहाँ लोकेटेड है? मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। याद कर लेना है इसको बहुत अच्छे से। देन काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया दैट काजीरंगा जो है वो स्थित है आपका असम के अंदर। अब आपसे पूछा है कि वह किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन में है एशियाई हाथी, भारतीय गैंडा, बंगाल टाइगर या हिमालयन भालू। सो स्टूडेंट्स, इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? वो है हमारा भारतीय गैंडा। जो काजीरंगा नेशनल पार्क है वो गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद हम चलते हैं, जो हमारा अगला क्वेश्चन है वह सुंदरबन से पूछा गया है। सबसे पहली चीज़ मैं आपको एक ये बताना चाहती हूँ कि जो हमारी गंगा रिवर है, जो हमारी गंगा रिवर है वह बनाती है एक डेल्टा। ठीक है, क्या बनाती है? डेल्टा बनाती है। जो नदी है वो डेल्टा कब बनाती है? सबसे पहली चीज़ आप ये मुझे बताओ। देखो, जो नदी है वो डेल्टा जब बनाती है जब वो समुद्र में मिलने वाली होती है, तो वो इस तरह से कई सारी जो धाराएं हैं उनमें बट जाती है। ठीक है, इसको हम बोलते हैं डेल्टा। तो जो भारत की गंगा नदी है वो बनाती है डेल्टा। ठीक है, जब वो कहाँ गिरने वाली होती है? जब वो गिरने वाली होती है बंगाल की खाड़ी में, यानी कि जब वो बे ऑफ बंगाल में गिरने वाली होती है। सो, वहाँ पे जो वो डेल्टा बनाती है उस डेल्टा का नाम है सुंदरबन डेल्टा। सो, अब आप आसानी से गैस कर पाओगे कि बे ऑफ बंगाल में जा रही है, बंगाल से होते हुए जा रही है, तो सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान भी कहाँ होगा? वो होगा आपका पश्चिम बंगाल के अंदर। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? बच्चों आपके पास ऑप्शंस में है गैंडा, शेर, बाघ और तेंदुआ। सो स्टूडेंट्स, इसका जो राइट आंसर है वो है बाघ, कि जो आपका रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है वह प्रसिद्ध है बाघ के लिए। उसके बाद कुंचकल जलप्रपात, कुंचकल एक जलप्रपात है, वो किस वन्य जीव अभ्यारण्य में स्थित है? सो स्टूडेंट्स, यह स्थित है आपका पेरियार में। आपको पता होना चाहिए कि जो पेरियार है वो कहाँ है? पेरियार है बच्चों केरला के अंदर। ठीक है, केरला में। केरला कहाँ पर है? केरला है हमारे साउथ इंडिया में। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था? पहली चीज़ आप ये जान लो कि यूनेस्को विश्व धरोहर का मतलब क्या होता है।
जो हमारा यूनेस्को है, ठीक है, वो क्या करता है, विश्व की कुछ ऐसी जो बड़ी बड़ी इमारतें हैं, नेशनल पार्क्स हैं, उनको विश्व धरोहर घोषित करता है। एक टाइप का स्पेशल स्टेटस दिया जाता है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। सो जब काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है उसे किस वर्ष यूनेस्को विश्व धरोहर घोषित किया गया था, आपको ये बताना है। और सबसे बड़ी चीज़ आपको मुझे कमेंट में बतानी है यूनेस्को की फुल फॉर्म, ठीक है, बताना ना भूलें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को का फुल फुल फॉर्म आपको याद होना चाहिए। अब आपको बताना है कि काजीरंगा को यूनेस्को विश्व धरोहर कब घोषित किया गया था। सो स्टूडेंट्स, इसे घोषित किया था सन 1985 के अंदर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 में कि जो भारत है, भारत में सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? बच्चों, भारत में सबसे बड़ा जो राष्ट्रीय उद्यान है वो है आपका हेमिस, ठीक है। इसका स्टेट क्या है वो बताना ना भूलें। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सो, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 11, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? आपको पता होगा, मैंने अभी बताया कि जो पेरियार है वो स्थित है केरला में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 में, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान मुख्य रूप से किस नदी के पास स्थित है? आपके पास ऑप्शंस में है गंगा नदी, ब्रह्मपुत्रा नदी, नर्मदा नदी और गोदावरी नदी, ठीक है। सो आप सबसे पहली चीज़ आप ये ध्यान में लाओ कि जो काजीरंगा है वो कौन से स्टेट में है। काजीरंगा है आपका असम में। इनमें से कौन सी नदी है जो असम में बहती है? वो है आपकी ब्रह्मपुत्रा नदी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ होगा आपका? ब्रह्मपुत्रा नदी के पास होगा। उसके बाद सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान बहुत ही कॉमन है, हर एक को पता होना चाहिए कि जो सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान है वह कहाँ स्थित है। वह स्थित है आपका राजस्थान में, ठीक है। राजस्थान का कैपिटल क्या है बच्चों? राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, ओके। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, डचीगाम। डचीगाम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो जो आपका डचीगाम है वह है जम्मू और कश्मीर के अंदर। और राजाजी राष्ट्रीय उद्यान किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? सो स्टूडेंट्स, पहली चीज़ जो आपका राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है वह स्थित है आपका यूके, यानी कि भारत के उत्तराखंड राज्य के अंदर। और यह किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है? तो बच्चों यह प्रसिद्ध है आपके हाथी के लिए, हाथी यानी कि एलिफेंट। अब चलते हैं सिक्सटीन्थ क्वेश्चन पे, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? बांधवगढ़ स्थित है आपका मध्य प्रदेश में। ऐसे ही नमदाफा स्थित है आपका अरुणाचल प्रदेश में। क्या अरुणाचल के बारे में और कोई इन्फॉर्मेशन है आपके पास? सो स्टूडेंट्स, जो हमारा अरुणाचल प्रदेश है वो है इंडिया का ईस्टर्न मोस्ट स्टेट, यानी कि एकदम पूर्वी राज्य। और दूसरी चीज़ अरुणाचल के बारे में यह है कि सबसे पहले भारत में जो सूर्य है वह हमें अरुणाचल प्रदेश में ही देखने के लिए मिलता है। सो अरुणाचल प्रदेश में जो राष्ट्रीय उद्यान है वह कौन सा है? वह है हमारा नमदाफा राष्ट्रीय उद्यान। अब चलेंगे एटीन्थ क्वेश्चन पे, जो केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान है वह किस पक्षी के लिए प्रसिद्ध है? बच्चों हमारे पास ऑप्शंस में है मोर, सारस, बगुला एंड फ्लेमिंगो। सो इसका आंसर क्या है आपका? सारस, केवलादेव सारस। केंद्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है आपका कर्नाटका में। अब चलते हैं ट्वेंटीथ क्वेश्चन पे, भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो बच्चों जो आपका भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान है वह स्थित है आपका ओडिशा के अंदर। ठीक है बच्चों, यहाँ पे हमारे उम्मीद बैच के बारे में इंफॉर्मेशन है जो आपने मेरी प्रीवियस वीडियोस में ज़रूर देखी होगी। भारतीय संविधान को कब अपनाया गया था? सो स्टूडेंट सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो हमारा भारतीय संविधान है उसको 26 नवंबर 1949 को अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 को उसे लागू किया गया था। ठीक है, गणतंत्र दिवस जिस दिन हम मनाते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकारों से संबंधित है? पहली चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि मौलिक अधिकार हमारे क्या होते हैं। सो स्टूडेंट्स हमारे पास टोटल सिक्स मौलिक अधिकार हैं। पहले सात हुआ करते थे, सातवां कौन सा था? पहले था राइट टू प्रॉपर्टी, यानी कि ज़मीन जो संपत्ति का अधिकार था, प्रॉपर्टी का, उसको हटा दिया गया था। और अब हमारे पास छः मौलिक अधिकार हैं जिसमें है स्वतंत्रता, समानता का अधिकार, ठीक है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, और जो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। जो हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार है वह क्या कहता है? वह यह कहता है कि जब भी हमारे मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो हम सीधा सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय में जा सकते हैं। सो भारतीय संविधान के कौन से भाग के अंदर मौलिक अधिकारों को दिया गया है? सो स्टूडेंट्स वह दिया गया है भारतीय संविधान के भाग तीन में। और भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? छह मौलिक अधिकार हैं जो कि मैंने अभी आपको बताए हैं। भारतीय संविधान के निर्माता किसे माना जाता है? सो स्टूडेंट्स डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का निर्माता माना जाता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कितने शब्द हैं? Most important question and tricky question. So भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो शब्द हैं वह हैं आपके बयालीस। ठीक ठीक है बच्चों, अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करना ना भूलें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं की सूची से संबंधित है? भाषाओं की सूची चौथी अनुसूची है या आठवीं, दसवीं या बारहवीं? सो स्टूडेंट्स जो भारत की भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची है वह किससे संबंधित है? भाषाओं से संबंधित है। इसको आपको याद कर लेना है। संसद के कौन से सदन को लोकसभा कहा जाता है? आपको पता होगा कि भारतीय संसद के अंदर दो सदन है, एक है लोकसभा और एक राज्यसभा, एक उच्च सदन है और एक निम्न सदन है। तो लोकसभा कौन सा है? लोकसभा है हमारा निम्न सदन।
संविधान के अनुसार राष्ट्रपति के चुनाव के लिए यदि किसी को राष्ट्रपति बनना है तो उसकी मिनिमम आयु क्या होनी चाहिए? उसकी आयु होनी चाहिए 35 वर्ष, ठीक है। 35 इयर्स के बाद आप राष्ट्रपति के लिए खड़े हो सकते हैं। भारत का कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम मूल संरचना सिद्धांत से संबंधित है? कौन सा संशोधन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे मूल संरचना सिद्धांत यानी कि संविधान की जो मूल संरचना है उसमें परिवर्तन कर दिया गया था, वो है बयालीसवां संशोधन। बहुत इंपॉर्टेंट संशोधन है बयालीसवां संशोधन। आप चाहें तो इसको गूगल पे पढ़ सकते हैं कि बयालीसवां संशोधन क्यों ज़रूरी है, उसमें क्या-क्या चेंजेस हुए थे, ठीक है। ये आपकी जनरल नॉलेज के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं भारतीय संविधान में संघीय व्यवस्था। संघीय व्यवस्था समझते हो? भारतीय संविधान में दो संघ हैं, आपको पता होगा कि, अ, संघीय व्यवस्था है भारत के अंदर। सो कौन से अनुच्छेद में यह दी गई है? यह दी गई है हमारे अनुच्छेद 1 के अंदर कि जो भारत है वह राज्यों का संघ होगा। भारत का जो राष्ट्रपति है उसका कार्यकाल कितने वर्षों का होता है स्टूडेंट्स? वह होता है 5 साल का। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 जो था उसका संबंध किस राज्य से था? वह था आपका जम्मू कश्मीर से। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची राज्य और केंद्र के बीच शक्तियों का वितरण करती है? तो वह है संविधान की 7वीं अनुसूची। भारत का संविधान कितने अनुच्छेदों से बना है? बच्चों जो भारत का संविधान है वह बना है हमारा 395 अनुच्छेदों से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन सा शब्द 42वें संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? तो समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, ये तीनों शब्द जो हैं वह जोड़े गए थे 42वें संशोधन के द्वारा। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो हमारा 42वां संशोधन है वह बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, ठीक है बच्चों। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। संविधान सभा का जो पहला अध्यक्ष है वह कौन था? आपके पास ऑप्शंस में है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर या फिर सरदार पटेल। आपको क्या लगता है कि इसका आंसर क्या होगा? सो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है हमारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं वह संविधान के पहले, संविधान सभा के पहले जो है फर्स्ट जो है अध्यक्ष थे। भारतीय संविधान में संसद के किस सदन को उच्च सदन कहा जाता है? सो स्टूडेंट्स, संसद के में राज्यसभा जो है उसे उच्च सदन कहा जाता है और जो लोकसभा है उसे निम्न सदन कहा जाता है। ये आपको याद कर लेना है। संविधान में जो आपातकाल, आपको पता होगा इंदिरा गांधी जी ने भारत में आपातकाल की घोषणा की थी सन उन्नीस सौ I think पैंसठ में या उसके आसपास ही। सो, अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन से अनुच्छेद में दिया गया है कि आप आपातकाल लगा सकते हो, तो यह दिया गया है आपका अनुच्छेद 352 के अंदर आपातकाल के बारे में प्रावधान। भारतीय संविधान की प्रस्तावना किसे संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य कहती है? भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वह भारत को ही कहेगी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। भारत का संविधान जो है कब लागू हुआ था? तो यह लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। सो स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें यूट्यूब पे, ताकि इस तरीके का जो भी कंटेंट है वो आपको बहुत जल्दी मिल सके और आप अपने एग्जाम की तैयारी कर सकें। उसके अलावा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। एंड अगर आपको हमारा टेलीग्राम या व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन करना है, you can message on the number given in the PDF.
Okay.